क्यों दोस्तों, देख के मुँह में पानी आ गया ना? ये है हरे मटर की स्पेशल चाट, जो कि काफ़ी बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही डिलीशियस। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले आप हरे मटर लें, ये फ्रेश वाले हरे मटर है दोस्तों। और एक कुकर में मैंने एक चम्मच रिफाइंड तेल डाला है। रिफाइंड तेल मेरे गर्म हो रहे हैं दोस्तों। अब मैं डालूँगी इसमें एक चम्मच जीरा। ये देखिए, जीरे को अच्छे से गर्म होने दे। और ये बहुत ही टेस्टी लगती है ये चाट, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें इसे। और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये देखिए, जीरा मेरे गर्म हो चुके हैं। ये धोए हुए मटर मैंने इसमें डाल दिए हैं। मटर को हल्का सौते करें एक से दो मिनट। ये हो चुके हैं मेरे दोस्तों। अब ये एक पिंच मैंने काली मिर्च लिए हैं, एक पिंच लाल मिर्च, एक पिंच धनिया पाउडर, एक पिंच जीरा पाउडर। स्वाद अनुसार नमक लें और इसे अच्छे से मिक्स करें। ये बहुत ही कम मसाले में बनती है और बहुत ही टेस्टी लगती है, ताकि ये मटर का पूरा फ्लेवर आए, इसीलिए हमने मसाले कम ऐड किए हैं इसमें। अब मैं पानी डाल के इसे अच्छी तरह से पका लूँगी। ये लगभग मेरे साढ़े तीन सौ ग्राम मटर है और आप अगर ज़्यादा क्वांटिटी में मटर लेते हैं तो मसाले की मात्रा थोड़ी बढ़ा दें और इसे अच्छी तरह से उबालें पाँच मिनट के लिए। ये पाँच मिनट मेरे हो चुके हैं दोस्तों। ये देखिए मटर मेरे काफ़ी गल चुके हैं, लेकिन ये गाढ़ापन नहीं आया है इसमें। ये गर्म मसाला डालें, फिर आप इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। ये मिक्स हो चुके हैं मेरे, ये देखिए। और आप इसे गाढ़ापन के लिए आप इसे अच्छी तरह से क्रश करें। सारे मटर को नहीं करना है ये, कुछ कुछ मटर को ये इसी तरह क्रश करें लगभग एक मिनट तक, ताकि इसमें गाढ़ापन भी आए। ये मटर मेरे क्रश हो चुके हैं, ये देखिए अच्छी तरह से। अब इसे अच्छे से निकाल लें आप इसे एक बाउल में। मेन होते हैं अब इसके मसाले, जो कि काफ़ी टेस्टी होंगे। और एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आप चाहे तो फ्रोज़न मटर का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन अभी सीज़न वाली मटर बहुत ही टेस्टी होती है। ये आलू है, मैंने एक कट्स कर लिए हैं, उबले आलू। आप भी ज़रूर डालें, और अगर आपको आलू पसंद नहीं तो हटा सकते हैं। ये मूंगफली है, ये मैंने अच्छे से रोस्ट कर लिए थे, इसे भी डालें। लाल टमाटर छोटे छोटे कट्स कर लिए थे, मैं उसे भी ले रही हूँ दोस्तों। ये है दही, जो कि काफ़ी टेस्टी होता है और ये मटर को बहुत ही स्वादिष्ट बना देता है। ये बारीक कटे हुए प्याज, हरी मिर्च और ये नींबू है। ये तो चाट की स्पेशल जान होती है दोस्तों, आप इसे ज़रूर डालें।
ये धनिया पाउडर है मैंने इसे अच्छे से भून लिए थे। मैं धनिया पाउडर का यूज़ की हूँ और ये लाल मिर्ची का, जीरा का, ये भी भुने हुए हैं। आप चाट की रेसिपी मेरे ज़रूर देखिए, उसमें मैंने भूनने के तरीके बताए हुए हैं मसाले का ऑलरेडी, आप ज़रूर देखें। ये बारीक मेरे सेव है, ये सेव भी डाल दी इसमें अच्छी तरह से। ये हरी धनिया पत्ती की चटनी है, इमली डाल के जो मैंने ऑलरेडी पीस लिए थे, आप उसे डालें, उससे ही ये टेस्ट इसका बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। और ये सीज़न में ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी और हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ आपको कैसी लगी।